नमस्कार मित्रों, कणाद एकेडमी चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आपकी यूजीसी नेट की आंसर की आ गई है, तो उसी के संदर्भ में मैं आपको सूचना देने के लिए प्रस्तुत हुआ हूँ। तो ये आपका नोटिस आया हुआ है, पब्लिक नोटिस, जिसमें कहा कि तीन फेज़ के जो आपके पेपर हुए थे उन सब की आंसर की आपकी यूजीसी नेट की साइट पे अपलोड कर दी गई है। तो उसमें कुछ महत्वपूर्ण जो इन्फॉर्मेशन है उतना ही मात्रा में आपको देना चाह रहा हूँ। अभी आपके यहाँ पे दो प्रकार के लिंक दिए गए हैं जिसके आधार पर आप अपने आपका जो आईडी है उसको लॉगिन कर सकते हो। एक तो यहीं पर ही लिंक दिया हुआ आपकी इस नोटिस के अंदर ही, U G C net dot N T A dot N I C dot in. तो इसको आप कॉपी करके आप गूगल पे डाल के उसको ओपन कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। और वहाँ पे ओपन करने के लिए एप्लीकेशन नंबर से भी आप कर सकते हैं और डेट ऑफ बर्थ से भी कर सकते हैं, वो भी प्रोसेस आपका है। और उसमें आपको अपनी आंसर की जो आपकी रेस्पॉन्स शीट है, जहाँ पर आपने जो जो क्लिक किए थे वो रेस्पॉन्स शीट भी आपको दिखाई देगी वहाँ पर, और जो फाइनल आंसर की है वो भी दिखाई देगी। तो आपको चेक करना है कि आपने जो आंसर टिक किए थे और जो फाइनल आंसर जो है तो उसमें कितने आपके ठीक हैं। एक तो ये पार्ट आपको चेक करना है, और दूसरा ये चेक करना है आपको कि कोई आंसर जो फाइनली यूजीसी नेट के द्वारा एक्सेप्ट किया गया है तो वो आपको ठीक लग रहा है या कुछ चैलेंज करना चाहते हो। तो चैलेंज का यहाँ पे दिया हुआ है आपका कि जिस भी क्वेश्चन को आप चैलेंज करना चाहते हो तो पर क्वेश्चन आपके वन थाउजेंड रुपीज़ आपके लगेंगे, ये पार्ट आपको दिखा गया है। और उसको चैलेंज करने के लिए जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं कि भाई क्वेश्चन ये गलत है, इस, इस बेस पे गलत है, ये ऑथेंटिक पार्ट आपका होना चाहिए था, वो डॉक्यूमेंट्स भी आपको अपलोड करने हैं अपने चैलेंज को सपोर्ट करने के लिए, ये ध्यान रखना आपको। तो जितना अच्छा आपका ऑथेंटिकेशन होगा आपके चैलेंज का, उतना ही उसको सपोर्ट आपको मिलेगा। और मान लीजिए उन्होंने एक पैनल बनेगा एक्सपर्ट का, वो उसको देखेंगे कि आपने जो चैलेंज किया वो ठीक है या नहीं है। तो यदि वो स्वीकार कर लिया जाता है आपका, तो जो भी फीस आप पर क्वेश्चन वन थाउजेंड रुपीज़ की पे करेंगे तो वो आपको वापस रिफंड कर दी जाएगी। यदि आप पांच क्वेश्चन के लिए चैलेंज कर रहे हैं तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे पहले, लेकिन अगर आपका चैलेंज स्वीकार कर लिया जाता है तो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। यदि आप प्रोसेसिंग फ़ी नहीं देते हैं तो आपका कोई भी चैलेंज कंसीडर नहीं किया जाएगा, ये ध्यान रखना है। चैलेंज तभी कंसीडर होगा जब आप प्रोसेसिंग फ़ी, आप जो भी उसकी है पर क्वेश्चन वन थाउजेंड रुपीज़ वो आप पे करते हैं। तो पे का पार्ट वहीं पर ही जहां आप अपना रेस्पॉन्स शीट आदि देखेंगे वहीं पर आपको दिया होगा, वहाँ आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग इत्यादि के द्वारा आप वहाँ पे पे कर सकते हैं।
तो जो भी आपको चैलेंज करना है तो वो जो आपकी साइट है यूजीसी नेट की, उसी पर आपको लिंक प्रोवाइड किया गया है चैलेंज करने के लिए। अगर किसी दूसरे मीडियम से करते हैं, फैक्स करते हैं आप यूजीसी को, ईमेल करते हैं, कोई हार्ड कॉपी सेंड करते हैं, तो उनको कंसीडर नहीं किया जाएगा, उन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। तो मित्रों, आप अपना आंसर की चेक कीजिए, देखिए कितने आपके आंसर ठीक हुए हैं और कौन-कौन से आंसर ऐसे हैं जो यूजीसी के द्वारा दिए गए हैं और वो आपके गलत हो सकते हैं, उनको आप देख बताएं। दूसरा पार्ट है कि कैसे कैसे आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो साइट आपको बताई थी U G C net dot N T A dot N I C dot in, उस पर आप जाके नीचे आपको लिंक मिलेगा। यहाँ पे ये लिंक रहा आपका display of key challenge for U G C NET December 2020 and June 2021। इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में ये वाला पेज आपका ओपन होगा। तो लॉगिन के यहाँ पर दो ऑप्शन आपको शो कर रही हैं, एक through application number and password. तो आपका एप्लीकेशन नंबर जब आपने फॉर्म फिल किया था उसके साथ ही जनरेट हुआ था, और आपने जो पासवर्ड वहाँ पे बनाया था वो पासवर्ड भी उसके आधार पे कर सकते हैं, या आप एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के आधार पे कर सकते हैं। तो जैसे ही इन पे क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके ओपन होंगे डेट ऑफ बर्थ वाला। तो एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, ये जो सिक्योरिटी पिन यहाँ पे दिख रहा है इसको डालिए, इससे आप साइन इन कर सकते हैं। यदि एप्लीकेशन नंबर आपको याद नहीं है तो यहाँ पे एक ऑप्शन और दिया हुआ आपको, फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर। तो इसमें कुछ आपसे सूचनाएं मांगेंगे, उन सूचनाओं को दिखा के आप भर के अपना एप्लीकेशन नंबर जान सकते हैं। जैसे मैंने क्लिक किया तो candidate name, father name, mother name, date of birth और सिक्योरिटी पिन, ये सब आप डालेंगे। उसके डालने से आपको मैसेज आएगा या आपको ईमेल आ जाएगा आपकी एप्लीकेशन नंबर का, उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन था आपका आपके पासवर्ड के साथ में, तो अपना एप्लीकेशन नंबर डालें, यहाँ पर पासवर्ड डालें। यहाँ पर भी आपके दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं, फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर का और फॉरगॉट आपके पासवर्ड का। उसी आधार पे यहाँ पर भी आप अपनी एप्लीकेशन नंबर को रिट्रीव कर सकते हैं और पासवर्ड को रिट्रीव कर सकते हैं। तो अच्छा है कि आप इस वाले पार्ट से करें। अगर आपका एप्लीकेशन नंबर का पासवर्ड याद नहीं है तो आप चेक करें। बस इतना ही मैं आपको कहूँगा। कोई पार्ट आपको क्लियर नहीं है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं, तो उसमें जो भी टेक्निकल प्रॉब्लम है उसमें हम आपकी सहायता करेंगे। तो इतना ही रखते हैं। ओम शम।